हेलो स्टूडेंट्स, हम पहले ही बात कर चुके हैं पैराडाइम के बारे में, पैराडाइम के बारे में। पैराडाइम दिया है Merton ने। ये टॉपिक आपका एमए sociology का है, MA sociology, MA first year sociology, second semester, unit first का topic second, neo classical theories paper से है। Merton के द्वारा दी गई मिडिल एज थ्योरी और ये सेकंड है पैराडाइम। पैराडाइम में जैसे काम करने का एक तरीका है, पद्धति है, इसके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं पहली वीडियो में, आ, लेकिन जिसने नहीं देखी हो वो पहली वाली वीडियो ज़रूर देख लेना, उसके बाद ही ये सेकंड वाली देखना। फिर भी मैं ओवरव्यू इसका दे देती हूँ। इसमें हमने ग्यारह मदों के बारे में हमने बात की थी, ग्यारह आइटम्स के बारे में बात की थी। कई बार तो एग्ज़ाम में सीधे सीधे पूछ लेते हैं कि पैराडाइम के कितने मद इसने Merton ने बताए हैं। तो मदों की चर्चा हमने की थी। पहला मद था वे मद जिनके प्रकार की पहचान करनी है। मद मतलब पॉइंट, एक पद्धति जो भी पैराडाइम की है। जैसे सोसाइटी को समझने का Merton का ये प्रकार्यवाद है, प्रकार्यवाद का में पैराडाइम है। तो इसको समझने के लिए, सोसाइटी को समझने के लिए हमें एक विधि दी Merton ने, जिसे पैराडाइम कहा गया, एक मॉडल दिया, इस मॉडल को भी पैराडाइम कहा। कुल मिला के एक तरीका हमें दिया, एक विज़न हमें दिया कि हम सोसाइटी में ये इलेवन पॉइंट्स रख के अपनी जो प्रॉब्लम है उसका सलूशन निकाल सकते हैं कि ये किस प्रकार से सोसाइटी में फिट बैठती है या नहीं बैठती है। उसके लिए ग्यारह पॉइंट्स हमें बताए, ग्यारह विधि हमें बताई, ग्यारह व्यू हमें दिए, जिनके अकॉर्डिंग हम अपनी जो सोसाइटी है, सोसाइटी को मेजर कर सकते हैं, सोसाइटी में प्रॉब्लम्स को मेजर कर सकते हैं। नंबर वन था वे मद जिनके प्रकारों की पहचान करनी है। पहले हम प्रॉब्लम्स की पहचान करेंगे, उसके बाद सेकंड नंबर था अध्ययन से संबंधित उद्देश्य और उनकी प्रेरणाएँ। थर्ड था मद के प्रकार किस भांति व्यवस्था को बनाए रखते हैं। इसमें हमने बात की थी प्रकार्य के बहुल परिणाम की, प्रकार्य की, दुष्प्रकार्य की, प्रकट प्रकार्य और प्रच्छन्न प्रकार्य। फिर नंबर फोर आता है उन इकाइयों की पहचान जिनके लिए मद प्रकार्यवाद प्र, प्रकार्यात्मक है। जिन्होंने फर्स्ट वीडियो नहीं देखी है पहले उसको देखना, उसके बाद इसको देखना, क्योंकि जो पहली वीडियो है फर्स्ट पार्ट है इसका पैराडाइम का, उसमें इन सब पॉइंट्स की, इन सब मदों की डिटेल्स हमने दी है। नंबर फाइव है उन प्रकार्यों की खोज या व्यवस्था जो व्यवस्था की आवश्यकताओं और पूर्व आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। नंबर सिक्स वह क्रियाविधि नंबर सिक्स आता है वह क्रियाविधि जिसके माध्यम से प्रकार्य संपन्न किए जाते हैं। हमने लास्ट वाली वीडियो में हमने बात की थी उन प्रकार्यों की खोज जो व्यवस्था की आवश्यकताओं और पूर्व आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। और अब हम बात करेंगे वह क्रियाविधि जिसके माध्यम से प्रकार्य संपन्न किए जाते हैं। व्यवस्था की आवश्यकता ही व्यवस्था को जीवित रखती है। सामान्यतः इसकी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए किसी न किसी क्रियाविधि द्वारा इनकी आवश्यकताओं की पूर्ति की जाती है। जिस प्रकार से विवाह एक ऐसी व्यवस्था है, इसकी आवश्यकता यौन प्रजनन और मोक्ष आदि के लिए हो सकती है। इस प्राप्ति के लिए कई क्रियाविधियों को काम में लिया जाता है। कौन कौन सी? विवाह निमंत्रण देना होता है, मंडप, पुरोहित, धार्मिक अनुष्ठान, प्रतिभोज आदि इसकी क्रियाविधियाँ हैं जिसके माध्यम से विवाह पूर्ण होता है। व्यवस्था के विभिन्न मदों की प्रक्रियाओं को जानने के अतिरिक्त अनुसंधानकर्ता को इस तथ्य का भी पता लगाना चाहिए कि किन किन क्रियाविधियों या साधनों द्वारा यह कार्य पूरा होता है। जैसे हमने पहले ही एक समस्या ली थी कि पॉलिटिकल हमें गतिविधियाँ देखनी है, तो पॉलिटिकल गतिविधियाँ एक मद हमने लिया जिसके फिर हमने उद्देश्य उसके बनाए कि हमें कौन-कौन से उद्देश्य लेने हैं, कि पॉलिटिकल इश्यूज़ के बारे में भी हमें अगर बात करनी है तो हमें उसके उद्देश्य जानने होंगे कि हमने पॉलिटिकल इश्यूज़ को ही क्यों चुना है, और फिर उसको एक व्यवस्था, व्यवस्थित रूप में रखना, व्यवस्थित रूप में रखा, फिर उसके जो प्रकारात्मक हिस्से हैं कि उनसे होने वाले जो कार्य हैं उनके बारे में जाना कि वो सही है या गलत है या व्यवस्थित रूप से व्यवस्था के अंतर्गत आते हैं या नहीं आते हैं, और किस प्रकार से हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं। फिर ये वाला पॉइंट आया कि वह क्रियाविधि जिसके माध्यम से प्रकार्य संपन्न किए जाते हैं, तो इसमें हम ये भी जानेंगे कि हमें अपने समस्याओं के अध्ययन को के लिए या फिर अपने कार्यों को पूरा करने के लिए कौन-कौन सी क्रियाविधियों से होकर निकलना पड़ता है। जैसे कि इसमें एक उदाहरण दिया गया विवाह का, और विवाह करने के लिए निमंत्रण पत्र भेजे जाते हैं, मंडप तैयार होता है, पुरोहित को बुलाया जाता है, धार्मिक अनुष्ठान होता है, प्रतिभोज कराया जाता है और बहुत सारी क्रियाविधियाँ इसके अंतर्गत, विवाह के अंतर्गत आती हैं। तो इसी तरह से आप जिसकी भी स्टडी कर रहे हैं, जैसी भी सोसाइटी की स्टडी कर रहे हैं, जिस भी पॉइंट को आपने लिया है उसके बारे में।
ये सारी क्रियाविधियाँ, क्रियाविधि अनुसंधानकर्ता को पहले से ही तैयार करनी होगी। नंबर सेवन की बात करते हैं, प्रकार्यात्मक विकल्पों की अवधारणा। जो प्रकार्यात्मक विकल्प है, Merton इनके बारे में आग्रहपूर्वक कहते हैं, जोर लगाकर कहते हैं कि व्यवस्था की कोई भी प्रक्रिया जिस, जिसे एक मद पूरा करता है अपरिहार्य नहीं है, बल्कि प्रकार्यों को करने वाले कई अन्य वैकल्पिक मद भी हैं। कि केवल एक ही तरीका नहीं होता काम को करने का। जैसे विवाह का उदाहरण आया था, विवाह के उदाहरण में कि हिंदुओं में विवाह किसी और तरीके से होता है तो मुस्लिमों में विवाह दूसरे तरीके से होता है। तो एक ही कार्य को करने का केवल एक ही तरीका नहीं होता, बल्कि उसके विकल्प भी होते हैं। यहाँ तक कि हिंदू <clears throat> marriage जो की जाती है वो कोर्ट में भी हो जाती है और हिंदू मैरिज में भी अलग अलग प्रांतों के अलग अलग जगहों के अलग अलग तरीके हैं। इन वैकल्पिक मदों की शिनाख्त होनी चाहिए, इनका पता लगना चाहिए, Merton का कहना है। यदि किसी व्यक्ति का विश्वास ईश्वर में है तो <clears throat> इस आवश्यकता की पूर्ति के लिए उसे कई वैकल्पिक प्रकार्य प्राप्त हैं। ठीक है, एक एक बात और, अगर आपको इसकी पिक्चर क्वालिटी सही नहीं हो, और डेफिनेटली नहीं होगी, जैसे मैं अपलोड करूँगी पिक्चर क्वालिटी ख़राब हो जाती है, और मैं कोई रेगुलर यूट्यूबर भी नहीं हूँ कि हाँ मैं इसी पे एक फोकस कर रखा है या फिर मुझे ये कंटिन्यू करना है, बस आप लोगों की क्लास कंटिन्यू होनी है, उस वजह से ये वीडियोस डलती हैं। आप अपनी पिक्चर क्वालिटी सही कर लेना, उसके स्क्रीनशॉट लेके तब आप अपना जो नोट्स है वो बना सकते हैं। ठीक है, वैकल्पिक प्रकार्य प्राप्त हैं। वह हिंदू धर्म, इस्लाम या ईसाई धर्म, जैसा कि मैंने अभी बताया था, आवश्यकता की पूर्ति के लिए अपने अपने तरीकों को अपना सकते हैं। हिंदू धर्म के प्रकार्य ही उसके लिए अपरिहार्य नहीं है। आदिम समाजों में ऐसे प्रकारात्मक विकल्प नहीं होते। जबकि ये बात कही Merton ने कि जो आदिम समाज है उसमें अनेक विकल्प नहीं होते हैं, बल्कि एक ही प्रक्रिया से कार्य किए जाते हैं। आधुनिक और औद्योगिक समाजों में तो किसी भी प्रक्रिया को संपन्न करने के लिए ढेरों विकल्प हैं, किसी भी समाज या व्यक्ति के लिए उपलब्ध होते हैं। जैसे आज बिजली के भी कितने ऑल्टरनेटिव आते हैं, अगर आपके पास करंट नहीं है तो आप इन्वर्टर यूज़ कर लेंगे, इन्वर्टर नहीं भी है तो फिर सोलर यूज़ कर लेंगे, वो भी नहीं है तो जनरेटर यूज़ कर लेंगे। तो आपके लिए व्यवस्थाओं को बनाने के लिए, कार्यों को करने के लिए अनेक और ढेरों विकल्प हैं। जबकि Merton कहता है कि आदिम समाजों में आज की डेट में भी, आज के समय में भी ढेरों विकल्प नहीं हैं। इसीलिए जनजातियों को जड़ कहा गया है।
कि वो अपनी और गतिशील नहीं है, वो जड़ है। अब नंबर एट की बात करते हैं, प्रक्रिया के लिए संरचनात्मक दबाव। जो भी प्रक्रिया है उस पर संरचनात्मक दबाव पड़ता है, इसीलिए समझाते हैं Merton, कहते हैं कि अपने पैराडिम में व्यवस्था में प्रकारात्मक विकल्पों के होते हुए भी कुछ संरचनात्मक कुछ संरचनात्मक दबाव व्यक्ति पर इस तरह के होते हैं कि उसे एक निश्चित प्रकार या मद को ही अपनाना पड़ता है। यह ठीक है कि जैविकीय आवश्यकता के लिए दाल रोटी का भोजन भोजन एक निश्चित प्रकार्य को पूरा करता है, लेकिन इसके विकल्प में चावल और मछली या मांसाहारी भोजन भी उपलब्ध होता है। फिर भी व्यक्ति या उसके जाति समूह पर शाकाहारी भोजन का ऐसा दबाव होता है कि व्यक्ति मांसाहारी भोजन के प्रकार्यात्मक विकल्प को असली जामा नहीं पहचान, पहना सकता। अतः प्रकारात्मक विश्लेषण में अनुसंधानकर्ता को ऐसे संरचनागत या संस्थागत दबावों की पहचान भी करनी चाहिए जिन्हें मानने के लिए कोई भी व्यवस्था बाध्य होती है। कहते कहते हैं कि हमारी व्यवस्थाएँ इस तरह की होती है कि बहुत सारी कम्युनिटीज़ में, जैसे जैनीज़ में है, वो लोग लहसुन भी नहीं खाते, प्याज भी नहीं खा, खाते और बहुत ही सात्विक भोजन लेते हैं, यहाँ तक कि कीड़े मकोड़ों को भी वो लोग नहीं मारते हैं। तो सबकी अपनी अपनी जीवन शैली अलग अलग होती है, उनकी चाहे मन कुछ भी करता हो, लेकिन उन पर जो सामाजिक दबाव है, उनके जो धर्म का धर्म की मान्यता है, वो उनको मानने के लिए बाध्य करती है। तो यही कहा गया है संरचनात्मक दबाव और संस्था संस्थागत दबाव। इनकी, इनके बारे में भी हम बहुत सारी बातें करेंगे आगे। जो notes of five notes of adaptation वाली बात आएगी, जो टॉपिक आएगा Merton का नेक्स्ट वाला, उसमें संस्थागत साधनों की बात भी होगी। तो वहाँ पर कौन सा प्लस है कौन सा माइनस है लेटेंट फंक्शन वगैरह की, तो वहाँ पर बात करेंगे। अब नंबर नाइन की ओर चलते हैं। नाइन में है गतिशीलता और परिवर्तन। गतिशीलता और परिवर्तन में क्या है, प्रकारात्मक सिद्धांत पर यह आरोप लगाया जाता है कि उसमें ठहराव या गतिहीनता है। <clears throat> जैसे अभी जनजाति की बात आई थी तो जनजाति में गतिहीनता है और ठहराव भी है। इस आरोप को दूर करने के लिए Merton ने प्रस्तुत मद रखा। ये वाला जो मद है वो इसी चीज़ को गलत साबित करने के लिए रखा और कहा कि अपने आप में प्रकार्यवादी सिद्धांत गतिहीन न होकर गतिशील है। जो सिद्धांत होते हैं वो तो गतिशील होते ही हैं, आज कुछ और हैं तो कल कुछ और होंगे। वास्तव में गतिहीनता का आरोप पिछले मानव शास्त्रियों ने लगाया। उन्होंने अपने शोध निष्कर्षों में पाया कि अफ्रीका, अभी जनजातियों की बात हम कर रहे थे तो जनजातियाँ ही आ गई फिर से उदाहरण में, अफ्रीका और भारत की जनजातियाँ एकदम गतिहीन और जड़ हैं।
वास्तविकता में जो जनजातियाँ हैं वो आज भी जड़ हैं। इसी निष्कर्ष के आधार पर उन्होंने प्रकार्यवादी सिद्धांत में गतिहीनता का जोर दिया, लेकिन ये चीज़ हमारी पूरी सोसाइटी पर लागू नहीं होती। जो अफ्रीका की जनजातियाँ हैं या फिर भारत की जनजातियाँ हैं, उनकी जड़ता जो अपनी सोसाइटी है उस पर लागू नहीं होती है। Merton कहते हैं कि जो जो सामाजिक व्यवस्था की आवश्यकताओं में बदलाव आता है त्यों त्यों प्रकार्यों में भी बहुलता आती है, बदलाव आता है। यदि प्रकार्यों में गतिशीलता न हो तो व्यवस्था का समानुकूलन तुरंत बिगड़ जाएगा। यदि सोसाइटी में गतिशीलता नहीं होगी तो इसकी व्यवस्था का जो संतुलन है वो बिगड़ जाएगा। प्रकार्यवादी सिद्धांत की गतिशीलता हमारे देश की जाति व्यवस्था में देखी जा सकती है। एक ऐसा समय था जब निम्न जातियों और दलितों की अगण्य निर्योगिताएँ थी, वे अस्पृश्य थी, मंदिर में उनका प्रवेश वर्जित था, सार्वजनिक कुएँ से पानी नहीं ले सकते थे। लेकिन क्या हुआ, इसमें परिवर्तन आया, हमारा संविधान बना, उसके बाद सब निर्योगिताएँ हटा दी गई, निम्न जातियों को संविधान में अन्य नागरिकों के समान दर्जा दिया गया। इसके फलतः संघर्ष, बहुत बड़ा संघर्ष जो था वो टल गया और आज भी जाति व्यवस्था बदस्तूर कायम है। जैसे पहले जाति व्यवस्था थी ऐसे ही थी, लेकिन जो पॉइंट्स गलत थे उनको हटा दिया गया। जैसे अस्पृश्य जातियाँ के यहाँ भी पहले तो जातियों को बनाया गया कि ये अस्पृश्य है और ये ऐसे डिवाइडेशन किया गया, और उसके बाद उनके नियम बनाए गए कि इनको मंदिर में पूर्ति इसके प्रकार्यों के संपादन द्वारा होती है। इसका उदाहरण है कि यदि हमारी यह मान्यता है कि विश्वविद्यालय विद्यार्थियों का को ज्ञान का विशाल भंडार प्रस्तुत करते हैं, तो प्रकार्यात्मक विश्लेषण द्वारा युक्तियुक्त ढंग से यह देखा जाना चाहिए कि किसी भी किसी भांति विभिन्न मद इन मान्यताओं को पूरा करते हैं। मान्यताओं के अतिरिक्त व्यवस्थाओं की आवश्यकताएँ भी होती हैं। अतः तार्किक रूप से देखा जाना चाहिए कि किसी सीमा तक विभिन्न मदों के प्रकार्य व्यवस्था की आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। कहा गया है कि विश्वविद्यालय कुछ जो आदेश है वो पारित करता है, लेकिन उन्हें ज़मीनी स्तर पर भी देखना चाहिए कि कॉलेज उन निर्देशों का पालन अच्छे से कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। यह एक तार्किक रूप से उस व्यवस्था की आवश्यकता है। नंबर इलेवन, प्रकार्यात्मक विश्लेषण से जुड़ी हुई वैचारिक समस्याएँ। Merton फिर ज़ोर लगा के ज़ोर देकर अपने बात पर दृढ़तापूर्वक कहते हैं कि प्रकारात्मक विश्लेषण में कोई आर्थिक या राजनीतिक विचारधारा अंतर्निहित नहीं है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि प्रकारात्मक सिद्धांत एकदम इन तत्वों से रहित है। जबकि उन्होंने कहा कि ये रहित नहीं है, लेकिन फिर भी प्रकारात्मक समाजशास्त्री जिस तरह से मूल्यों से प्रेरित होता है उन्हीं के आधार पर अपना विश्लेषण प्रस्तुत करता है। अतः यह समझ लेना चाहिए कि प्रकारात्मक सिद्धांत प्रत्येक विचारधारा से मुक्त है, दोषपूर्ण है, क्योंकि विचारधारा का विकल्प तो प्रकार्यवादी सिद्धांत समाजशास्त्र पर निर्भर करता है। ये थे ग्यारह मद, ग्यारह आइटम्स जिनके आधार पर Merton ने ये कहा कि हमें सोसाइटी को इनके आधार पर देखना चाहिए। ठीक है, अब आती है इसके फंक्शनल जो पैराडाइम है इसकी उपयोगिता क्या है। उपयोगिता या फिर प्रकारात्मक योगदान के क्षेत्र में Merton का मूल्यांकन कि किस प्रकार से हम इसका मूल्यांकन करेंगे। अब Merton का यह विश्वास है कि विभिन्न मदों का यह पैराडाइम अपने क्लेवर में बहुत विशाल है और दुनिया भर के समाजों को समस्याओं का इसमें समावेश किया गया है। इसी दृष्टि से प्रकारात्मक विश्लेषण का यह संहिता राजनीतिक, राजनीति का चेहरा भी पहन सकती है। इस पैराडाइम में समाज सुधार, समाज उत्थान, संघर्ष, निदान आदि मुद्दों पर काम करने के लिए पूरी संभावनाएँ दी गई हैं। यह पैराडाइम एक तरह से सामाजिक अभियांत्रिकी रूपरेखा भी है। निश्चित रूप से मदों की यह संहिता, जिसे Merton ने पैराडाइम का नाम दिया, प्रकारात्मक सिद्धांत के विश्लेषण में एक अनोखी है। अब देख लेते हैं पैराडाइम के उद्देश्य क्या है। पैराडाइम के उद्देश्य, पहला उद्देश्य है इस तरह का वर्गीकरण मॉडल प्रकारात्मक विश्लेषण के लिए बहुत उपयोगी होगा। इस मॉडल में विभिन्न अवधारणाओं की कोई भरमार नहीं है, कि इसमें बहुत सारी अवधारणाओं की भरमार नहीं है। Merton ने तो बहुत ही थोड़ी अवधारणाओं का प्रयोग करके ही इसे तैयार किया है इस मॉडल को। फिर आता है इसका दूसरा उद्देश्य है कि प्रकारात्मक विश्लेषण के अंतर्गत आने वाली सभी मान्यताओं को इसमें समाहित किया जा किया जा सके। यह बात <clears throat> प्रकारात्मक विश्लेषण में इन मान्यताओं की निर्णायक भूमिका है और जब तक उन्हें व्यवस्थित रूप में संहिता में नहीं रखते पर्याप्त रूप से प्रकारात्मक विश्लेषण नहीं हो सकता।
अब तीसरा उद्देश्य आता है कि यह पैराडिम न केवल सीमित अर्थों में वैज्ञानिक है, बल्कि यह तथ्य की पूरी गुंजाइश है। इसे प्रकारात्मक समाजशास्त्री किसी विचारधारा के लिए काम में ले सकते हैं। इस दृष्टि से प्रकारात्मक विश्लेषण की यह संहिता राजनीति का चेहरा भी पहन सकती है। ठीक है, तीसरा पॉइंट यही हुआ, यह पैराडिम न केवल उद्देश्य सीमित अर्थों में बल्कि वैज्ञानिक रूप से इस तथ्य की पूरी गुंजाइश है कि इसे प्रकारात्मक समाजशास्त्री किसी भी विचारधारा के लिए यूज़ कर सकते हैं। अब आती है इसकी विशेषताएं, पैराडाइम की विशेषताएं, प्रकारात्मक मॉडल या पैराडाइम की विशेषताएं। प्रकार्यवाद का दोहरा वर्गीकरण पहली विशेषता इसकी, जिसमें कि प्रकट प्रकार्य और प्रच्छन्न प्रकार्य के बारे में Merton ने बताया है। प्रकट प्रकार्य और प्रच्छन्न प्रकार्य मैं पहले भी बता चुकी हूँ, फिर से एक बार क्लियर कर देती हूँ। प्रकट प्रकार्य वे जो व्यवस्था में फिट हो और आदेशानुसार चलते हो। दूसरे प्रच्छन्न प्रकार्य जो कि बिना आदेश के होते हैं और ये व्यवस्था में कहीं भी फिट नहीं होते हैं अकॉर्डिंग टू Merton. दूसरी विशेषता है प्रकार्य की अवधारणा को निश्चित रूप से ही स्पष्ट शब्दों में परिभाषित किया गया है अकॉर्डिंग टू Merton. और तीसरी विशेषता है कि प्रकार्य एवं दुष्प्रकार्य को पृथक श्रेणियों में रखा गया है। विशेषताओं के बाद आते हैं हम अब आ, कोई भी राइटर हो, कुछ कोई भी थ्योरी देता है, कितने भी मन से दे, शिद्दत से दे, लेकिन उसमें कुछ ना कुछ त्रुटियाँ निकल ही आती हैं, कुछ ना कुछ आलोचनाएँ हमारे सामने आ ही जाती हैं। तो Merton की भी आलोचना हुई, Merton के इस पैराडिम की भी आलोचना की गई, जहाँ की इसे खूब सहारा सराहना भी मिली और अच्छा भी बताया गया, लेकिन वहीं पर Merton के इस प्रकार्यवाद की आलोचना भी हुई। इसका पहला पॉइंट रखा राइटर्स ने पुन पुनरुक्ति। पुनरुक्ति का मतलब चीज़ों को बार बार दोहराना। कहा Merton के प्रकार्यवादी सिद्धांत में निरूपण में बार बार <clears throat> कई तथ्यों को बार बार थोड़े थोड़े समय के बाद इसमें यूज़ किया गया। उदाहरण के तौर पर देखा जाए तो पैराडिम में आइटम और अवधारणा पदों की भरमार है। ये बात सही है कि इसमें बार बार आइटम और अवधारणा शब्द का यूज़ बार बार किया गया है, इसलिए उनके प्रकार्यवाद सिद्धांत की बहुत बड़ी आलोचना यह हुई कि यह भरमार है, इसलिए उनके कि यह सिद्धांत केवल मात्र पुनरुक्ति है, मात्र पदों की लफाजी किसी निश्चित निष्कर्ष की ओर नहीं ले जाती कि आप बार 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 एक ही वर्ड को या दो तीन वर्ड्स को पकड़ोगे और बार बार उन्हीं पर फोकस करते चले जाओगे तो उससे वो बात सिद्ध नहीं हो जाती, ये कहा गया है। पुनरुक्ति का दूसरा कारण यह है कि Merton का प्रभाव, Merton प्रभाव को ही कारण मानते हैं कि जो प्रभाव है वही कारण है, जो कारण है वही प्रभाव है। यह ठीक ऐसे ही है जैसे एस्ट्रोफिजिक्स में तारों और ग्रहों की गतिविधियों को एक दूसरे के संदर्भ में समझा जाता है। इस भांति Merton के प्रकार्यवाद प्रकार्यात्मक विश्लेषण विधि में धर्म की व्याख्या इस तरह करते हैं कि धर्म का अस्तित्व इसलिए है कि यह व्यक्तियों को नैतिक समुदाय में बांधता है। Merton अपने पैराडिम में इस भांति प्रकार्यवाद के कारणों की व्याख्या एक चक्र के रूप में करते हैं। धर्म की बात केवल उन्होंने प्रकट प्रकार्य और प्रच्छन्न प्रकार्य को समझाने के लिए कही थी। दूसरा पॉइंट है प्रकल्पनाओं की जांच कठिन। प्रकल्पनाओं की जांच कठिन, इसमें कहा है कोहन ने कहा कि Merton ने प्रकार्यवाद की आलोचना कतिपय तार्किक बिंदुओं पर की है। उनका निष्कर्ष है कि Merton ने जिन प्रकार्यवादी प्रकल्पनाओं को रखा है उन्हें प्रमाणित करने का कार्य आसान नहीं है। यह सत्य है कि प्रकल्पनाओं की जांच के पर्याप्त आनुभविक प्रमाण तो हैं, लेकिन निगमन के नियम अस्पष्ट हैं। उदाहरण के लिए एक प्रकल्पना है कि राज्य का प्रकार्य समाज की विभिन्न गतिविधियों को संगठित करता है। इस प्रकल्पना की जांच की तो की तो जा सकती है, लेकिन इसमें अवधारणात्मक स्पष्टता का अभाव देखने को मिलता है, ये कहा है कोहन ने। नंबर तीन आता है तुलना। तुलना व सामान्यीकरण का अभाव। इसके आधार पर प्रकारात्मक विश्लेषण के पैराडिम में तुलना व सामान्यकरण की भूमिका को निश्चित नहीं किया गया है। प्रकार्यवाद का तो एक सीधा उपागम है कि वह प्रत्येक मद को संपूर्ण समाज के संदर्भ में देखता है, अतः इस तरह के संदर्भ में तुलना और सामान्यीकरण के लिए स्थान है ही नहीं। यहाँ मद ही विशिष्ट हो जाता है, मद को ही इन्होंने विशिष्टता प्रदान की है। नंबर फोर, प्रकार्यवादी सिद्धांत, सिद्धांत या विधि। विशेषकर Merton सामान्यतः प्रकार्यवादियों की इस आधार पर आलोचना की जाती है कि वे प्रकार्यवाद को किस रूप में स्थापित करना चाहते हैं। सच में देखा जाए तो प्रकारात्मक विश्लेषण का पैराडिम एक विधि है। दूसरे शब्दों में जब हम इसे मॉडल मानते हैं तो टर्नर के शब्दों में मॉडल कभी भी किसी भी अर्थ में सिद्धांत नहीं होता। होम्स ने भी इसी तर्क को रखा और निश्चित शब्दों में कहते हैं कि प्रकार्यवाद सिद्धांत नहीं है। कोपलर इस विवाद में और आगे बढ़ते हैं और अपनी टिप्पणी करते हुए कहते हैं कि प्रकार्यवाद सिद्धांत मात्र अध्ययन की एक विधि है, अध्ययन का तर्क मात्र है। अब पॉइंट आता है फाइव, यह कैसे, पांचवी आलोचना, पांचवा पॉइंट आलोचना का, यह कैसे कि Merton का प्रकार्यवाद न तो रूढ़िवादी है और न ही क्रांतिकारी। अब इस पे गुल्डनर बड़ी आलोचना करते हैं, कहते हैं जब Merton ने पैराडिम में प्रकट और प्रच्छन्न प्रकार्यों की चर्चा करते हुए कहते हैं कि प्रकार्यवाद पर रूढ़िवादी और क्रांतिकारी होने का आरोप है। इस आरोप में Merton का तर्क है कि प्रकार्यवाद में जहां एक और रूढ़िवादी यानी यथा स्थिति बनाए रखने के तत्व हैं, वहीं इसमें क्रांतिकारी तत्व भी हैं। Merton के इस तर्क की गुल्डनर ने आलोचना की। स्वयं Merton इस तरह की आलोचना के रूबरू होते हैं और अपना बचाव पक्ष भी रखते हुए विस्तार पूर्वक कहते हैं कि प्रकार्यवाद और मार्क्सवाद में एक निश्चित गठजोड़ है। एक तरह से Merton के अनुसार मार्क्सवाद और प्रकार्यवाद एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। तो मार्क्सवाद और प्रकार्यवाद को एक सिक्के के दो पहलू कहा Merton ने। अतः प्रकार्यवाद को क्रांतिकारी कहने में Merton को कोई हिचक नहीं है। यदि Merton के तर्क को थोड़ी गहराई से देखें तो लगेगा कि जब प्रकार्यवाद मार्क्सवादी या क्रांतिवादी क्रांतिकारी है तो वह रूढ़िवादी कैसे हो सकता है। वास्तव में Merton ने कुछ इस प्रकार का बौद्धिक श्रम करना था जिसके द्वारा वे स्थापित कर सकते कि किस सीमा तक प्रकार्य रूढ़िवादी है और कहाँ तक क्रांतिकारी। गुल्डनर कहते हैं कि Merton ने प्रकार्यवाद का जो बचाव पक्ष रखा वह रूढ़िवादी और क्रांतिकारी पक्ष में वह कमज़ोर नींव है, तो पूरी तरह से ये फिट नहीं बैठता है। तो अब हम अपनी वीडियो के समापन की ओर जाते हुए इसको एक संक्षेप में इसको समझ लेते हैं, जो Merton का फंक्शनल पैराडाइम है, जो कहा है <clears throat> completely. समाजशास्त्रीय सिद्धांतों में प्रकार्यवाद सिद्धांत की एक निश्चित परंपरा है। इस परंपरा के निर्माण में प्रकार्यवाद ने कई उतार चढ़ाव देखे। प्रकार्यवाद का उद्गम Auguste Comte, Herbert Spencer, Durkheim और मानव शास्त्रियों जैसे रैडक्लिफ ब्राउन और मेलिनोवस्की के सैद्धांतिक निरूपण से हुआ है। मतलब इन्हीं को पढ़ के सोच के Merton ने इन्हीं से ये जो पैराडाइम है इसको निकाला है, पैराडाइम को। Merton ने सिद्धांत निर्माण के क्षेत्र में एक निश्चित स्थान ग्रहण किया। यह स्थान ही उन्हें पार्सन्स से पृथक करता है, जबकि जो Merton है वो पार्सन्स के शिष्य हैं। Merton बहुत स्पष्ट शब्दों में कहते हैं कि यह उनका पार्सन्स से विरोध है कि समाजशास्त्र आज विकास की अवस्था पर नहीं पहुंचा है, जहां इस संपूर्ण समाज को अपने आगोश में ले सके, ऐसे किसी वृद्ध सिद्धांत का निर्माण कर सके। अभी हम उस पॉइंट पर नहीं पहुंचे हैं कि इतना बड़ा कोई सिद्धांत हो जो पूरी सोसाइटी को अपने अंदर ले ले, जबकि पार्सन्स जो कहते हैं वो वृद्ध सिद्धांत के बारे में करते हैं और वो वृद्ध थ्योरीज बनाते हैं, और इसीलिए Merton उनका उनसे थोड़ा असहमत होते हैं और कहते हैं कि सोसाइटी को अभी इतने बड़े सिद्धांतों की आवश्यकता नहीं है। अभी सोसाइटी का जो काम है वो मध्य सीमा सिद्धांतों से चलेगा, मिडिल रेंज थ्योरीज से चल जाएगा। वस्तुतः Merton का प्रकार्यवाद अनुभाविक प्रकार्यवाद है। ये अनुभव पर है। जितना भी इन सोशोलॉजिस्ट ने किया काम, Auguste Comte, Herbert Spencer, Radcliffe Brown, Malinowski और दुर्खीम आदि ने किया, उन्हीं से सीख कर जो Merton ने निकाला, अनुभविक अमूर्तिकरण के आधार पर ही प्रकार्यवाद की संहिता का निर्माण किया। जहाँ वे आधुनिक <clears throat> आनुभाविकता को काम में लेते हैं, वहीं वो मानव शास्त्रियों की प्रकार्यवादी अभिधारणाओं को भी काम में लेते हैं। उनका प्रकार्यवाद प्रकार्यात्मक विश्लेषण का पैराडिम एक आदर्श प्रारूप है जिसमें ग्यारह मद या आइटम है। यह पैराडिम वास्तव में प्रकारात्मक सिद्धांत की एक रणनीति है जो कुछ आलोचक आलोचकों आलोचक इसे सिद्धांत मानते हैं और कुछ आलोचक इसको विधि मानते हैं। Merton के प्रकारात्मक प्रकार्यवाद की आलोचना कई बिंदुओं पर हुई। इतना होने पर भी निश्चित रूप से Merton का यह सिद्धांत निर्माण में निर्णायक योगदान योगदान रहा है। उन्होंने प्रकार्य की अवधारणा, प्रकार्य के प्रकार तथा प्रकट व प्रच्छन्न प्रकार्यात्मक विकल्पों की जो व्याख्या प्रस्तुत की वह प्रकार्यवादी सिद्धांत को निश्चित रूप से आगे बढ़ाती है। ये टॉपिक हमने किया उच्चतर समाजशास्त्रीय सिद्धांत पुस्तक से। पेज नंबर ये ख़त्म होता है एटी सेवन पे। Okay, thank you very much. अब इनको अच्छे से कर लेना, सही सही अपने नोट्स बनाओ, अपनी तैयारी करो। एग्ज़ाम जब भी होंगे और सेफ रहो, सुरक्षित रहो, अपना मास्क पहनो, साबुन से हाथ धुलो, घर से बाहर बहुत ज़रूरी हो तभी निकलो, अदरवाइज़ अपने घर में रहो और अपनी पढ़ाई करते रहो। All the best.